हेलो बच्चों, welcome back to the new video. बच्चों, हम लास्ट टाइम हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी 2023 का जो Algebra का जो Question paper आया हुआ था हम उसको सोल्व कर रहे थे और उसमें हम सेक्शन ए का जो कंपलसरी सेक्शन होता है इसको हम कंप्लीट करवा चुके थे और साथ में हमने सेक्शन बी की जो Unit 1 थी उसको भी हमने कंप्लीट करवा दिया था। उनके solutions भी मैंने आपको अच्छी तरह से बताए हुए थे। तो आज की ये जो वीडियो है ये उसी वीडियो का नेक्स्ट पार्ट है। इसमें हम Unit 1 से आगे की जो यूनिट्स हैं उनके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर ये जो Unit 2 है इसमें मेरे पास दो क्वेश्चंस होंगे और उन दोनों क्वेश्चंस के भी आगे दो पार्ट्स होंगे। ये मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी बताया हुआ था। तो यहाँ पर ये जो Unit 2 है इसमें जो टोटल चार क्वेश्चंस आए हुए हैं, दो क्वेश्चंस और दो उनके पार्ट्स, तो जो ये टोटल चार क्वेश्चंस जो आए हुए हैं ये सब कुछ मैं आपको पहले ही लेक्चर्स में कवर करवा चुका हूँ। तो इसलिए मैं आपको इस वीडियो में इनके solutions नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ये मैंने आपको पहले से लेक्चर में करवा दिए हैं और वहाँ पर मैंने आपको अच्छी तरह से समझाए हुए थे। तो अगर मैं आपको अभी इस लेक्चर में, इस वीडियो में अगर आपको मैं करवाऊंगा तो ये तो टाइम वेस्ट ही हो जाएगा और यहाँ पर मैं जल्दबाजी में अच्छी तरह से समझा भी नहीं पाऊंगा। तो अच्छा यही होगा कि आप इन क्वेश्चन से रिलेटेड lectures को देख लीजिए, क्योंकि अगर आप इन lectures को देखोगे तो आपको, आपको इन क्वेश्चन के सोल्यूशन तो ही मिल ही जाएंगे, बट इनके साथ जो इनका जो कंसेप्ट होगा आपको वो भी समझ में आ जाएगा। तो इन सभी क्वेश्चंस के जो वीडियो के जो लिंक है मैं आपको वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ऑर्डर वाइज आप वहाँ पर जाके उनको वॉच कर सकते हो। तो Unit 2 के सभी क्वेश्चंस की जो वीडियो है उनके लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब हम Unit 3 को करते हैं। तो Unit 3 का जो क्वेश्चन नंबर 6 है इसका ए पार्ट आया हुआ था, a subgroup H of a group G is normal subgroup of G if and only if G H G inverse belongs to H for every H belonging to H and G belonging to G. तो ये जो क्वेश्चन था ये नॉर्मल सब ग्रुप से आया हुआ था और अब तक मैंने जो आप लोगों को lectures करवाए हुए हैं उनमें मैंने नॉर्मल सब ग्रुप के बारे में आपको नहीं बताया हुआ है। तो सबसे पहले मैं आपको नॉर्मल सब ग्रुप के बारे में ही बता देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने नॉर्मल सब ग्रुप की डेफिनेशन लिखी हुई है। A subgroup H of a group G is called normal subgroup of G if every left coset of H in G is equal to the corresponding right coset of H in G, that is AH is equal to HA for all A belonging to G. मतलब कि कोई भी जो सब ग्रुप है वो नॉर्मल सब ग्रुप तभी बनेगा जब उसके जो लेफ्ट कोसेट होंगे और उनके जो कोरस्पॉन्डिंग जो राइट कोसेट होंगे वो दोनों इक्वल होंगे। ठीक है, लेफ्ट कोसेट जो होंगे वो राइट कोसेट के इक्वल होंगे, तब जो सब ग्रुप होगा वो नॉर्मल सब ग्रुप बन जाएगा। तो बस नॉर्मल सब ग्रुप में बस यही है, तो हम इसी डेफिनेशन का ही यूज़ करेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करते टाइम। अब इस क्वेश्चन में मेरे पास इफ एंड ओनली इफ करके पूछा गया था, तो इसलिए मैं इसको नेसेसरी एंड सुफिशिएंट पार्ट्स में करूंगा, या आप इसको फर्स्टली और कन्वर्सली भी कर सकते हो। तो मैं अभी यहाँ पर फर्स्टली करूंगा इसको, बट हमने अभी करना क्या है कि सबसे पहले हमने मानना है कि जो एच सब ग्रुप है जी का, और हमने सबसे पहले मानना है कि ये नॉर्मल सब ग्रुप है, और हमने प्रूफ करना है कि जो जी एच जी इनवर्स है ये बिलोंग कर रहा है एच को। फिर जब हम इसका कन्वर्स करेंगे या हम जब इसका सुफिशिएंट पार्ट करेंगे तो उसमें हम एज्यूम करेंगे कि जो जी एच जी इनवर्स है ये बिलोंग कर रहा है एच को, और हमने प्रूफ करना है कि जो एच है ये नॉर्मल सब ग्रुप है जी का। ठीक है, तो अभी हम फर्स्टली इसको करने वाले हैं, तो इसमें मैं एज्यूम कर रहा हूँ let H be a normal subgroup of G. ठीक है, अब मैंने बताना है क्या कि जो जी एच जी इनवर्स है ये बिलोंग कर रहा है एच को। तो देखो अभी ये जो एच है ये नॉर्मल सब ग्रुप है जी का, तो इसका मतलब क्या है G H is equal to H G for all G belonging to G. जो मैंने अभी आप लोगों को डेफिनेशन बताई उसी का मैंने यहाँ पे यूज़ कर दिया कि जो लेफ्ट कोसेट होंगे और उनके जो कोरस्पॉन्डिंग जो राइट कोसेट होंगे वो इक्वल होंगे for all G belonging to G.
Now let H belonging to H and G belonging to G be any element, then जो जी एच होगा ये वाला एलिमेंट चला जाएगा लेफ्ट कोसेट में, ठीक है। जी एच ये जो है लेफ्ट कोसेट है, left coset of H in G determined by G, तो ये लेफ्ट कोसेट में चला जाएगा जी एच। और जो जी एच है अगर ये लेफ्ट कोसेट में जा रहा है और जो लेफ्ट कोसेट है वो तो राइट कोसेट के इक्वल है, जी एच जो है वो एच जी के इक्वल है, तो इसका मतलब जो जी एच है ये एच जी में भी चला जाएगा। इसका मतलब क्या हो गया कि जो जी एच है ये एच जी में भी चला जाएगा। अब ये जो एच जी है यानी कि ये जो राइट कोसेट बन गया ना, अब ये राइट कोसेट के एलिमेंट किस तरह के होते हैं, स्मॉल एच जी की तरह होंगे ना, और एच तो यहाँ पर हमने पहले से लिया हुआ है, तो यहाँ पर मैं अभी एच वन लिख सकता हूँ, ठीक है, where H one belonging to H. तो यानी कि ये जो जी एच है ये किस तरह से दिखेगा मेरे पास, which implies G H is equal to H one G for some H one belonging to H, क्योंकि ये एच जी को बिलोंग कर रहा था और एच जी के एलिमेंट कुछ इस तरह से दिखते हैं, तो इसलिए जी एच जो था वो एच वन जी के इक्वल हो गया। अब मैंने प्रूफ करना था कि जो जी एच जी इनवर्स है ये बिलोंग कर रहा है एच को, तो अभी यहाँ पर जी एच तो है मेरे पास, अब मैं इसको जी इनवर्स की तरह बनाऊंगा, तो यानी कि मैंने यहाँ पर राइट साइड से दोनों साइड जी इनवर्स को ऑपरेट कर दिया है, तो यहाँ पर आ जाएगा जी एच जी इनवर्स और यहाँ पर आ जाएगा H one G G inverse, और G G inverse identity element बन जाएगा, यानी कि मेरे पास यहाँ पर एच वन ही बचेगा, तो यहाँ पर आ जाएगा G H G inverse which is equal to H one, और जो एच वन है ये तो बिलोंग कर रहा है एच को, ठीक है ना, एच वन जो था वो बिलोंग कर रहा था एच को, तो यानी कि ये जो जी एच जी इनवर्स है ये भी बिलोंग कर जाएगा एच को, which implies G H G inverse belongs to H, ठीक है। तो अभी हमने इसको फर्स्टली जो हमने प्रूफ करना था हमने वो कर दिए, अब हम इसको कन्वर्सली करेंगे, और कन्वर्सली में हम क्या करेंगे, हम मान लेंगे कि जो जी एच जी इनवर्स है ये बिलोंग कर रहा है एच को, और हमने बताना है कि जो एच है ये नॉर्मल सब ग्रुप है जी का, ठीक है, H is the normal subgroup of G, हमने ऐसा इसको शो करना है, यानी कि हमने बताना है कि अभी कि जो ए एच होगा वो एच ए के इक्वल होगा for all A belonging to G. Normal subgroup की हमने सिंपली जो डेफिनेशन है हमने वही प्रूफ करनी है यहाँ पे। तो अभी जैसा कि हमने अभी A H is equal to H A को शो करना है ना, यानी कि हमने दो सेट्स को एक दूसरे के इक्वल शो करना है, ये लेफ्ट को सेट है और ये राइट को सेट है, तो इसका मतलब हमने दो दो सेट्स को हमने एक दूसरे के इक्वल शो करना है। तो सेट को जब हम एक दूसरे के इक्वल शो करते हैं, ये मैंने आपको बताया था कि हमने किस तरह से करना है इनको शो, तो हमने इनको एक दूसरे में कंटेंड है हमने ऐसा शो कर देना है, तो ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे। और कंटेंड हम कैसे शो करते हैं, हम ए एच से कोई एक एलिमेंट लेते हैं और अगर वो एच ए में भी बिलोंग कर जाता है तो जो ए एच होगा ये कंटेन हो जाएगा एच ए में। और सिमिलरली जब हम एच ए से एक एलिमेंट लेंगे और अगर वो ए एच में भी बिलोंग कर जाएगा, मैं यहाँ पर एक एलिमेंट की बात कर रहा हूँ, वो हम अर्बिट्रली चूज कर रहे हैं, तो अगर हम यहाँ से लेंगे वो अर्बिट्रली एलिमेंट तो वो अगर यहाँ पर भी बिलोंग कर जाएगा तो जो एच ए है ये कंटेन हो जाएगा ए एच में भी, तो इसलिए ये दोनों जो है ये एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे। तो अभी मैं यहाँ पर ऐसा ही करने वाला हूँ। तो जो मेरे पास गिवन हाइपोथेसिस है, मतलब जो G H G inverse belongs to H ये मेरे पास दिया हुआ है, तो अभी मैं यहाँ इसी का ही यूज़ करने वाला हूँ यहाँ पे। तो मैंने अभी यहाँ पर इसी का ही यूज़ किया हुआ है, let A belonging to G be any element, then by given hypothesis A H A inverse belongs to H for all H belonging to H, ठीक है। ये मैंने जो मेरे पास दिया हुआ था मैंने उसका यहाँ पर यूज़ कर लिया।
Now let A H belongs to A H be any element, then जो ए एच है ये लेफ्ट कोसेट है और लेफ्ट कोसेट का एलिमेंट इस तरह से ही होगा ना, तो इसलिए जो ए एच है ये बिलोंग कर रहा है ए एच को, और जो ए एच है मैं इसको किस तरह से लिख सकता हूँ, ए एच ए इनवर्स ए। देखो ए इनवर्स ए जो है ये आइडेंटिटी एलिमेंट बन जाएगा, तो मेरे पास वापस फिर से ए एच ही आ जाएगा। तो मतलब मैं ए एच को इस तरह से लिख सकता हूँ ना, और ये है ग्रुप के एलिमेंट्स, तो इनमें एसोसिएटिविटी जो वो होल्ड करती है, तो इसलिए मैंने इसको ब्रैकेट में बंद कर दिया और ए को मैंने बाहर लिखा हुआ है। तो अब ये बन गया ए एच ए इनवर्स और यहाँ पर आ गया ए। अब ये जो ए एच ए इनवर्स था ये बिलोंग कर रहा था एच को, ठीक है ना, ये बिलोंग कर रहा था एच को और साथ में है यहाँ पे ए, तो मतलब ये पूरा एलिमेंट कहाँ पर बिलोंग कर जाएगा, एच ए को, ठीक है, ये बिलोंग कर गया एच ए को, मतलब जो ए एच है वही बिलोंग कर गया एच ए को। तो अब मैंने ए एच से एलिमेंट लिया था और उसको एच ए में बिलोंग करवा दिया, तो यानी कि जो ए एच है ये कंटेन हो गया एच ए में। Therefore A H is contained in H A, इसको मैंने इक्वेशन नंबर वन मान लिया। अब मैंने क्या करना है, अब मैंने एच ए से एलिमेंट लेना है और उसको मैंने ए एच में कंटेन शो करना है। तो अभी अगर आप लोग देखोगे यहाँ पर ध्यान से, तो यहाँ पर जो मेरे पास हाइपोथेसिस जो दिया हुआ था उसमें यहाँ पर ए एच कुछ इस तरह का एलिमेंट आ रहा था, तो इसलिए मैंने इसको लेफ्ट कोसेट से लिया हुआ था। तो अब मैं सिमिलरली ऐसा ही राइट कोसेट के लिए भी करूँगा। तो यहाँ पर मेरे पास एच ए जैसा एलिमेंट होना चाहिए था, एच ए जैसा एलिमेंट होना चाहिए था, तब मैं यहाँ पर इसका यूज़ कर सकता था। तो देखो मैं यहाँ पर एच ए किस तरह से बनाऊंगा, तो यहाँ पर देखो again let B is equal to A inverse. मैं यहाँ पर एज्यूम कर रहा हूँ कि जो बी एलिमेंट है वो ए इनवर्स के इक्वल होगा, और ऐसा हो सकता है ना क्योंकि ये ग्रुप के एलिमेंट्स है और ग्रुप के एलिमेंट्स जो होते हैं वो वहाँ पर इनवर्स एग्जिस्ट करता है, तो बी भी ए का इनवर्स हो सकता है ना, तो इसलिए B is equal to A inverse, B any element of G, then by given hypothesis B H B inverse जो होगा वो बिलोंग करेगा एच को, और यहाँ पर मैं सिंपली बी की वैल्यू को भर दूंगा, तो यहाँ पर आ जाएगा ए इनवर्स एच, बी की जगह बी इनवर्स की जगह मैं ए इनवर्स भरूंगा तो ए इनवर्स का इनवर्स बन जाएगा, और इनवर्स का इनवर्स वापस फिर से मेरे पास वही एलिमेंट आ जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा A inverse H A belongs to H, ठीक है। तो अब देखो मैंने यहाँ पर एच ए ले आया ना, पहले मेरे पास यहाँ पर ए एच था और उससे मैंने एच ए को एच ए में इसको चेंज कर दिया। तो अब मैं यहाँ पर राइट कोसेट का यूज़ कर सकता हूँ ना, तो अब मैं यहाँ पर राइट कोसेट से एलिमेंट ले रहा हूँ। Let H A belongs to H A be any element, then H A जो है सिमिलरली जैसे मैंने वहाँ पर लिखा था ए ए इनवर्स, अभी मैं यहाँ पर भी वही लिखने वाला हूँ A A inverse H A. अब ये जो है इसमें कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं क्योंकि वापस फिर से ये एच ए ही बन जाएगा, तो यानी कि यहाँ पर अभी एसोसिएटिविटी भी होल्ड करेगी, तो ये बन जाएगा ए इनवर्स एच ए, और ए इनवर्स एच ए जो है ये एच को बिलोंग कर रहा है, तो यानी कि ये बिलोंग कर जाएगा ए एच को, which belongs to A H. इसका मतलब है कि ये जो एच ए है यही बिलोंग कर गया ए एच को, which implies H A belongs to A H. अब ये जो एच ए था हमने एच ए से लिया हुआ था और ये बिलोंग कर गया ए एच को, तो यानी कि जो एच ए है ये कंटेन्ड हो गया ए एच में, therefore H A is contained in A H. अब ये आगे मेरे पास इक्वेशन नंबर टू, अब इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू से ये दोनों एक दूसरे में कंटेन्ड शो हो गए ना, तो इसका मतलब ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे। From equation number one and equation number two we get A H is equal to H A for all A belonging to G, hence H is the normal subgroup of G. ठीक है, हमने इसको नेसेसरी एंड सफिशिएंट दोनों पार्ट्स में कर दिया, फर्स्टली और कन्वर्सली जो है, तो हमने इनको दोनों पार्ट्स में यहाँ पर बता दिया आपको। तो इसका मतलब ये जो जी एच जी इनवर्स है ये बिलोंग करेगा एच को for every H belonging to H and G belonging to G.
अब यहाँ पर हमने यूज़ किया था नॉर्मल सब ग्रुप को प्रूफ करते टाइम कि ए एच जो है वो एच ए के इक्वल होगा। अब अगर आपने किसी अदर क्वेश्चन में, अगर आपने किसी सब ग्रुप को अगर आपने नॉर्मल सब ग्रुप शो करना है तो वहाँ पर आप direct G H G inverse को बिलोंग करवा सकते हो एच में। अगर जी एच जी इनवर्स जो है अगर ये बिलोंग कर जाता है एच को, for every H belonging to H and G belonging to G, तो ये जो सब ग्रुप होगा वो नॉर्मल सब ग्रुप बन जाएगा। ठीक है, इस क्वेश्चन में नहीं, आप किसी भी क्वेश्चन में अब जो सब ग्रुप से रिलेटेड, जो नॉर्मल सब ग्रुप से रिलेटेड होगा, आप वहाँ पर इसका यूज़ कर सकते हो। मैं आपको ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जो सिक्स्थ क्वेश्चन का जो बी पार्ट आया हुआ था वहाँ पर भी मैं जी एच जी इनवर्स इसी का ही यूज़ करने वाला हूँ। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का बी पार्ट आया हुआ था, if H is a subgroup of G such that x square belongs to H for all x belonging to G, then prove that H is a normal subgroup of G. तो अब यहाँ पर मैंने फिर से नॉर्मल सब ग्रुप बताना था एच को, जो कि सब ग्रुप था जी का। तो अब मैंने इसको नॉर्मल सब ग्रुप बताना है, तो यहाँ पर मैं वही करूँगा कि जो जी एच जी इनवर्स है उसको मैं बिलोंग करवा दूंगा एच में। तो अब यहाँ पर मेरे पास क्वेश्चन में सिर्फ एक ही प्रॉपर्टी दी हुई है कि आप जी से अगर कोई एक एलिमेंट को लेते हो और अगर आप उसका स्क्वायर करते हो तो वो एच में जा रहा है। ठीक है, जी का जो एलिमेंट अगर आप उसका स्क्वायर करते हो तो वो जा रहा है एच में। तो अब मैं इसी प्रॉपर्टी का यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ। तो सबसे पहले सोल्यूशन मैं एज्यूम कर रहा हूँ, let G belonging to G and H belonging to H be an element, now G H G inverse. ठीक है, मैंने सिंपली अभी इसी को ही बिलोंग कराना है ना एच में। तो देखो मैं किस तरह से करवा रहा हूँ। अब यहाँ पर देखो जो जी है ये जी का एलिमेंट है और यहाँ पर जी इनवर्स जो है ये भी जी का ही एलिमेंट होगा और जो एच है ये तो बिलोंग कर रहा है एच को। अब मैंने टोटल इसको एच में बिलोंग करवाना है, तो यहाँ पर मैं इस प्रॉपर्टी का यूज़ करूँगा। तो यहाँ पर क्या है कि जो जी के एलिमेंट्स हैं अगर मैं उनका स्क्वायर करूंगा तो वो एच में चले जाएंगे। तो इसलिए यहाँ पर जो जी एच था ना, यहाँ पर मैंने इसको टू टाइम्स ऑपरेट कर दिया है। जी एच ये वाला ऐसे रहा और आगे मैंने जी एच लिखा हुआ है। अब अगर मैं अकेला जी एच लिखूंगा तो यहाँ पर चेंज हो जाएगा, तो ऐसा नहीं करना है ना हमने। हमारे पास यहाँ पर जब हम इसको लिखेंगे ऐसे तो हमारे पास वापस फिर से जी एच जी इनवर्स ही बनना चाहिए। तो इसलिए मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ G H G H H inverse and G की पावर माइनस टू। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो एच एच इनवर्स जो ये ई बन जाएगा, तो मेरे पास बचेगा जी एंड जी की पावर माइनस टू। अब यहाँ पर ये जी है तो और जी की पावर माइनस टू को मैं लिख सकता हूँ जी इनवर्स जी इनवर्स। तो जी और जी इनवर्स ये फिर से ई बन जाएगा, तो मेरे पास बचेगा जी एच जी इनवर्स। तो मतलब मैंने ये जो लिखा हुआ है ये वापस फिर से जी एच जी इनवर्स ही बन रहा है, तो इसलिए मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ। और यहाँ पर मैंने ऐसा इसलिए लिखा है क्योंकि मैं इस प्रॉपर्टी का यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ। तो जी एच जी एच ये टू टाइम्स हो जाएगा, जी एच का ये स्क्वायर बन जाएगा और एच इनवर्स वैसा का वैसा रहा और यहाँ पर आ जाएगा जी की पावर माइनस टू। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या है, जो जी और जो एच है ये दोनों बिलोंग कर रहे हैं जी को। देखो जी तो पहले से जी को बिलोंग कर रहा था और जो एच था वो वैसे तो एच को बिलोंग कर रहा था, बट जो एच है ये तो सब ग्रुप है जी का, तो यानी कि ये जो एच है ये जी को भी बिलोंग करेगा। तो जो जी एच है ये दोनों जी को बिलोंग करेंगे और जो जी एच है ये भी जी को बिलोंग करेगा। This is by closure property. Closure property के अकॉर्डिंग ये जी को ही बिलोंग करेगा। अब ये जी का एक एलिमेंट है और अगर मैं इसका स्क्वायर करूंगा तो वो चला जाएगा एच में, यानी कि जी एच का जो स्क्वायर है ये चला जाएगा एच में। अब ये वाला जो पार्ट है ये चला गया एच में और एच इनवर्स तो पहले से ही एच में जा रहा था। तो अब ये मैं देखूंगा कि जो जी की पावर माइनस टू है ये कहाँ पर जा रहा है। तो देखो जी इनवर्स जो है ये तो जी को बिलोंग कर रहा है और अब इसकी पावर में मैं स्क्वायर करूंगा, मतलब जी इनवर्स का जब मैं स्क्वायर करूंगा तो वो जी की पावर माइनस टू बन जाएगा और ये बिलोंग कर जाएगा एच को।
प्रॉपर्टी के यूज से। तो ये भी बिलोंग कर गया एच को, ये भी एच को बिलोंग कर रहा है, ये भी एच को बिलोंग कर रहा है और ये भी एच को बिलोंग कर रहा, यानी कि पूरा का पूरा एच को बिलोंग कर गया। तो इसका मतलब जी एच जी इनवर्स ही एच को बिलोंग कर गया, which implies G H G inverse belongs to H for all G belonging to G and H belonging to H. Therefore H is a normal subgroup of G. ये है नॉर्मल subgroup की नोटेशन, ठीक है, H is the normal subgroup of G. तो आई होप अब आपको नॉर्मल सब ग्रुप के बारे में भी पता चल चुका होगा। आप यहाँ पर अगर आपको कन्फ्यूजन हो रही है तो मैं एक बार आपको फिर से बता देता हूँ कि ये जो मैंने किया हुआ था, ये मैंने सिंपली जो क्वेश्चन था, क्वेश्चन की प्रॉपर्टी का ही मैंने यहाँ पर यूज़ किया हुआ था कि जो जी के एलिमेंट्स थे अगर मैं उनका स्क्वायर कर रहा था तो वो एच में जा रहे थे, और यहाँ पर मैं अकेला जी को तो कर नहीं सकता था, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर जी इंटू जी लिखता, मतलब जी जी लिख देता यहाँ पर दो बार, तो यहाँ पर एच जो था ये बीच में इसने मेरे लिए प्रॉब्लम पैदा कर देनी थी, इसलिए मैं जी एच दोनों को ही साथ में लेकर कर रहा था, इसलिए मैंने यहाँ पर जी एच जी एच दो बार ऑपरेट कर दिया। और यहाँ पर अगर एच को ऑपरेट किया हुआ तो यहाँ पर एच इनवर्स भी ऑपरेट करना पड़ेगा, और जी को ऑपरेट किया हुआ था तो जी की इनवर्स भी मेरे को यहाँ पर ऑपरेट करना पड़ना था, इसलिए मैंने यहाँ पर जी की पावर माइनस टू लिखा हुआ है। आई होप आपको ये वाला चीज़ समझ में आ चुकी होगी। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है मेरे पास, सेवन्थ का A part, let N be a normal subgroup of group G, show that G by N is abelian if and only if for all x comma y belonging to G, x by x inverse y inverse belongs to N. और ये जो क्वेश्चन था ये क्वेश्चन ग्रुप से आया हुआ था, और क्वेश्चन ग्रुप के बारे में भी आपको पता नहीं है तो मैं आपको उसके बारे में बता देता हूँ। और क्वेश्चन ग्रुप को हम फैक्टर ग्रुप भी बोलते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको उसी के बारे में बता देता हूँ, फिर आपको इस क्वेश्चन को समझाता हूँ कि यहाँ पर बोला क्या गया है। तो क्वेश्चन ग्रुप या जिसको हम फैक्टर ग्रुप भी बोलते हैं, तो ये होता है if H is a normal subgroup of a group G then the group G by H of all right cosets, ठीक है, ये जो जी एच है ये ऑफ ऑल राइट कोसेट्स का ये ग्रुप होगा, of H in G under the composition H A H B is equal to H A B is called quotient group. मतलब कि जो एच है ये नॉर्मल सब ग्रुप होगा ग्रुप जी का, और ये जो ग्रुप जी बाई एच होगा इसमें सभी के सभी राइट कोसेट्स आएंगे, right coset of H in G under the composition, और जो कंपोजिशन होगी वो डिफाइंड होगी H A H B which is equal to H A B, H A H B which is equal to H A B, ठीक है। इस तरह की जब हमारे पास कंपोजिशन डिफाइन होगी तो ये जो ग्रुप होगा उसको हम क्वोशेंट ग्रुप बोलेंगे, जिसको हम फैक्टर ग्रुप भी बोलते हैं। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट यही है कि जो कंपोजिशन होती है एक इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। और जो जी बाई एच होता है, यहाँ पर ये जो एच होता है ये नॉर्मल सब ग्रुप होता है, ठीक है ना, ये जो एच होता है ये नॉर्मल सब ग्रुप होता है। और जी बाई एच में ऑल राइट कोसेट्स, मतलब सभी के सभी राइट कोसेट्स यहाँ पर इस जी बाई एच में आते हैं। तो क्वोशेंट ग्रुप के बारे में भी आपको पता चल चुका होगा। अब मैं आपको क्वेश्चन के बारे में बताता हूँ, वहां पर आपको इसके बारे में थोड़ा और ज़्यादा पता चल जाएगा। तो यहाँ पर मेरे पास क्वेश्चन में भी कुछ ऐसा ही बोला गया था। यहाँ पर एन जो है ये दिया हुआ है मेरे पास नॉर्मल सब ग्रुप। अब जब मैं जी बाई एन करूंगा, जी बाई एन, तो ये राइट कोसेट का मतलब वो ग्रुप बन जाएगा मेरे पास ना। यहाँ पर बोला गया है this is abelian if and only if For all x y belonging to G x y x inverse y inverse belongs to N. मतलब मैंने शो क्या करना है कि जो जी वाई एन है ये अबेलियन तभी होगा जब ये वाली चीज़ जो है यहाँ पर एन में बिलोंग करेगी। तो यहाँ पर इफ एंड ओनली इफ आ गया फिर से, तो यहाँ पर अभी मैं फिर से इसको फर्स्टली या कन्वर्सली या इसको मैं नेसेसरी एंड सफिशिएंट पार्ट्स में कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसको फर्स्टली और कन्वर्सली में किया हुआ है। तो अब मैंने फर्स्टली में क्या करना है कि मेरे पास N be a normal subgroup of G, ये मेरे पास कॉमन स्टेटमेंट हो जाएगी। और आगे है show that G by N is abelian if and only if this belongs to N. तो मतलब मैंने पहले एज्यूम कर लेना कि जो जी बाई एन है ये अबेलियन ग्रुप है और मैंने प्रूफ करना है कि ये जो है ये बिलोंग कर रहा है एन को। और नेक्स्ट जब मैं इसका कन्वर्स करूंगा तो उसमें मैं एज्यूम करूंगा कि ये जो है ये बिलोंग कर रहा है एन को और जो जी बाई एन है ये अबेलियन है, ठीक है। तो मैं अभी इसका प्रूफ करता हूँ। तो फर्स्टली मैं एज्यूम कर रहा हूँ let N be a normal subgroup of G such that G by N is abelian, ठीक है। सबसे पहले मैं मान रहा हूँ कि ये अबेलियन है। अब मैंने प्रूफ करना है कि ये जो है ये बिलोंग कर रहा है एन को for all x y belonging to G. तो अब देखो मैं इसको कैसे शो कर सकता हूँ। यहाँ पर मैंने जो कंपोजिशन थी ना, जो मैंने अभी आपको बताई थी डेफिनेशन में, मैं यहाँ पर इसी का ही यूज़ करूंगा। और कंपोजिशन क्या थी मेरे पास, H A H B which is equal to H A B, और यहाँ पर एच के नाम पर अभी एन है, तो यानी कि मैं कुछ इस तरह से करूंगा N x N y which is equal to N x y. इस तरह से मेरे पास कंपोजिशन जो है वो डिफाइन होगी। तो अब ये वाला मैंने एन को बिलोंग करवाना है, तो यहाँ पर अगर मैं एन एन के साथ में अगर इसके साथ ये पूरा का पूरा ये जो एलिमेंट है इसको अगर मैं ऑपरेट कर रहा हूँ एन और साथ में इस पूरे के पूरे एलिमेंट को अगर मैं ऑपरेट कर रहा हूँ, तो यहाँ पर अगर ये मेरे पास एन के इक्वल आ जाता है, ये अगर मेरे पास एन के ही इक्वल आ जाता है तो यानी कि ये वाला बिलोंग कर जाएगा एन को। अब आपको कंफ्यूजन हो सकती है कि कैसे, तो ये वाली आपको याद होगा कि मैंने आपको थ्योरम करवाई थी जिसमें मैंने आपको बोला था कि अगर ए जो है वो बिलोंग कर रहा होगा अगर एच को, और अगर आप उस ए से ही लेफ्ट या राइट कोसेट फॉर्म करोगे तो वो वापस फिर से एच ही बन जाएगा। मतलब आप ए बिलोंगिंग टू एच लेते हो और अगर आप एच ए करते हो यानी कि राइट कोसेट अगर आप फॉर्म करते हो तो वो फिर से एच ही बन जाएगा। तो यानी कि अगर मैं यहाँ पर एन और साथ में इस एलिमेंट को ऑपरेट कर रहा हूँ तो ये इस एलिमेंट से बना हुआ ये राइट कोसेट बन जाएगा ना। तो यानी कि ये राइट कोसेट जो है अगर ये ही एन के इक्वल आ जाता है तो इसका मतलब ये वाला एलिमेंट भी एन को ही बिलोंग कर रहा होगा, वाई जो मैंने आपको थ्योरम करवाई थी ना उसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर ये आ जाएगा, इस एलिमेंट को मैं इसके साथ ऑपरेट कर रहा हूँ और यहाँ पर ये एन और साथ में ये सभी के सभी एलिमेंट जो है यहाँ पर साथ में ही लिखे हुए हैं। अब कंपोजिशन के अकॉर्डिंग क्या होता है कि एन जो है अब इनके सभी के साथ अलग अलग हो जाएगा ना, क्योंकि जो एन एक्स एन वाई जो था वो एन एक्स वाई के इक्वल था, तो अब यहाँ पर एन एक्स वाई की फॉर्म में ही है, तो यानी कि अब ये एन एक्स एन वाई कुछ इस तरह से बन जाएगा ना। तो यहाँ पर आ जाएगा N x N y N x inverse N y inverse, ठीक है। मैंने इसको अलग अलग करके लिख दिया, which is equal to N x N y, और इस एन एक्स इनवर्स को मैं इस तरह से लिख सकता हूँ। ये जब आप क्वेश्चन ग्रुप को अगर आप कर रहे होगे ना तो आपको पता होगा कि हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, तो एन वाई इनवर्स को भी मैं ऐसे लिख सकता हूँ। अब जो जी वाई एन है वो अबेलियन है मेरे पास, मैंने सबसे पहले यही माना हुआ था ना, जी वाई एन जो है वो अबेलियन है, तो यानी कि इनके एलिमेंट्स में आ, मैं इनको आगे पीछे करके ऐसे लिख सकता हूँ। तो जो एन एक्स इनवर्स है मैं इसको पहले लिख सकता हूँ यहाँ पे, और जो एन वाई है मैं इसको आगे लिख सकता हूँ। तो मैंने बस यहाँ पर इसको शिफ्ट ही किया हुआ है, which is equal to N एन, और ये जो एन एन है ये एन के ही इक्वल आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर अगर समझ में नहीं आया होगा तो आप यहाँ पर डायरेक्ट भी कर सकते थे कि मेरे पास ये N X N Y N X inverse और एन वाई इनवर्स बन रहा है, और हमको पता है कि जो जी वाई एन है ये अबेलियन है, तो आप इस एन एक्स इनवर्स को आप पहले ला सकते थे और एन वाई को आप आगे ला सकते थे। तो यहाँ पर आ जाना था N X N X inverse और ये N Y N Y inverse बन जाना था। और हमको पता है कि ये जो कंपोजिशन है हम इसको वापस फिर से ऐसे लिख सकते हैं, तो यानी कि यहाँ पर बन जाना था N X X inverse Y Y inverse, और X X inverse identity element बन जाना था और वाई वाई इनवर्स भी आइडेंटिटी एलिमेंट बन जाना था। तो मेरे पास एन ही तो बचना था यहाँ पे, तो इसलिए यहाँ पर एन आ गया है मेरे पास। तो अब ये जो था ये इक्वल टू आ गया है एन के, तो इसका मतलब क्या है कि ये जो एलिमेंट था ये बिलोंग कर रहा है एन को, ठीक है। और ये वाली थ्योरम मैंने आपको करवाई थी, उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको बोल रहा हूँ। तो ये जो X Y X inverse Y inverse जो है ये एन के साथ हमने जब इसको ऑपरेट किया तो ये एन के ही इक्वल आ गया। इसका मतलब ये जो एलिमेंट है ये एन को ही बिलोंग कर गया for all X comma Y belonging to G, ठीक है। तो अभी हमने इसको फर्स्टली हमने प्रूफ कर दिया, अब हम इसका कन्वर्स करेंगे प्रूफ, और कन्वर्स में भी हम इसका उल्टा ही करेंगे, जैसे मैंने अभी यहाँ पर किया, इससे उल्टा ही हम कुछ यहाँ पर प्रूफ करने वाले हैं। तो कन्वर्सली में हम एज्यूम कर लेंगे let for all X comma Y belonging to G this element belongs to N. अब हमने शो करना है कि जो जी वाई एन है ये अबेलियन है, तो यहाँ पर ये जो है ये बिलोंग कर रहा है एन को, तो अब मैं यहाँ पर एन को ऑपरेट करूंगा अगर इसके साथ, मतलब यहाँ पर मैं जब इससे राइट कोसेट को फॉर्म करूंगा तो ये जो है ये एन के ही इक्वल आएगा, ये मैंने अभी आपको बताया क्योंकि ये एन को बिलोंग कर रहा है। तो जब मैं इसका राइट कोसेट एन के साथ फॉर्म करूंगा तो ये एन में ही चला जाएगा, तो ये एन के इक्वल आ जाएगा। और इस कंपोजिशन को मैं ऐसे लिख सकता हूँ N X N Y N X inverse और N Y inverse which is equal to N. अब देखो यहाँ पर मैंने अबेलियन शो करना है, तो यानी कि मैंने बताना क्या है यहाँ पे कि जो एन एक्स एन वाई होगा that is equal to N Y N X, क्योंकि यहाँ पर ये कोसेट को ही लेके चले हुए हैं ना हम, तो कोसेट को ही हमने अबेलियन यहाँ पे शो करना है। तो यहाँ पर मैं कैसे करूँगा अभी आप देखना। अब यहाँ पर एन वाई इनवर्स है ना, तो इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूँ, एन एक्स इनवर्स को मैं ऐसे लिख सकता हूँ। अब ये जो एन वाई इनवर्स है, अब मैं यहाँ पर एन वाई को ऑपरेट कर देता हूँ, तो एन वाई जो है वो यहाँ पर आ जाएगा राइट साइड में। अब मैं नेक्स्ट स्टेप में एन एक्स को दोनों साइड ऑपरेट कर रहा हूँ राइट साइड से, तो यहाँ पर आ जाएगा एन एक्स एन वाई और यहाँ पर आ जाएगा एन एक्स, ठीक है, N X N Y which is equal to N Y N X, ठीक है। तो यहाँ पर यानी कि एन एक्स एन वाई जो है वो एन वाई एन एक्स के इक्वल आ रहा है for all X comma Y belonging to G. तो अब मैंने यहाँ पर इसको अबेलियन भी शो कर दिया which implies G Y N is abelian, ठीक है। तो अब इस क्वेश्चन को भी हमने प्रूफ कर दिया और आई होप आपको इसी क्वेश्चन के साथ क्वेश्चन ग्रुप के बारे में भी पता चल चुका होगा। तो क्वेश्चन ग्रुप में मैंने आपको बता दी कि क्या क्या होता है, मेन उसमें जो कंपोजिशन होती है उसके बारे उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। और जो जी वाई हम एच करते हैं वहाँ पर जो एच होता है वो नॉर्मल सब ग्रुप होता है, और जो जी वाई एच होता है इसमें राइट कोसेट्स आते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में भी आपको पता चल चुका होगा। अब हम सेवन्थ क्वेश्चन का बी पार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन्थ का जो बी पार्ट है ये होमोमॉर्फिज्म वाले चैप्टर से आया हुआ है, और होमोमॉर्फिज्म के बारे में भी मैंने अभी तक आपको नहीं करवाया हुआ है। तो इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपको होमोमॉर्फिज्म से आपकी इंट्रोडक्शन करवा देता हूँ कि होमोमॉर्फिज्म होता क्या है, और साथ ही मैं आपको आइसोमॉर्फिज्म और कर्नल के बारे में बता देता हूँ, फिर आपको इस क्वेश्चन को करने में आसानी होगी।
तो अब मैंने यहाँ पर जो होमोमॉर्फिज्म, आइसोमॉर्फिज्म और कर्नल ऑफ होमोमॉर्फिज्म यहाँ पर जो लिखा हुआ है, अब मैं आपको समझाऊंगा, आप इसको अच्छी तरह से समझना। अगर आप इनको समझ जाते हो तो जो होमोमॉर्फिज्म वाला जो चैप्टर है आप इस पूरे चैप्टर को ही समझ जाओगे। तो सबसे पहले होमोमॉर्फिज्म जो कि चैप्टर था, तो ये होमोमॉर्फिज्म ही होता क्या है। तो यहाँ पर क्या होगा कि let G and G dash be two groups, यहाँ पर ये मेरे दो, मेरे पास दो ग्रुप होंगे और जो जी है इसका बाइनरी ऑपरेशन यहाँ पर सर्कल से डिनोट किया हुआ है और जो जी डैश है इसका बाइनरी ऑपरेशन मैं, मैंने स्टार से डिनोट किया हुआ है। तो मतलब मेरे पास दो अलग अलग ग्रुप हैं और उनका बाइनरी ऑपरेशन भी अलग अलग है। Be two groups, then a mapping from G to G dash is called homomorphism if F of A circle B is equal to F of A star F of B for all A B belonging to G. ठीक है, आप ये वाला मैंने यहाँ पर बाइनरी ऑपरेशन से डिनोट किया हुआ है, बट अगर आपको बाइनरी ऑपरेशन से, अगर आपको थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा है तो आप इसको डायरेक्ट भी समझ सकते हो यहाँ पर। और simply F of A B is equal to F of A F of B for all A B belonging to G. मतलब कि मेरे पास अगर दो ग्रुप हैं और अगर मैं फंक्शन डिफाइन करता हूँ from G to G dash, तो ये होमोमॉर्फिज्म तभी बोला जाएगा जब एफ ऑफ ए बी जो है वो F of A F of B के इक्वल होगा for all A B belonging to G. तो बस ये होमोमॉर्फिज्म की सिंपल सी डेफिनेशन है। बस आपने यहाँ पर एक ही चीज़ का ध्यान रखना है कि जो मैं यहाँ पर एफ ऑफ ए बी बोल रहा हूँ, यहाँ पर जो ए बी है इसमें जो जी का जो बाइनरी ऑपरेशन होगा वो होगा, और जो F of A F of B मैं बोल रहा हूँ यहाँ पर इन दोनों के बीच में जो स्टार यानी कि जो कोडोमेन होगा जी डैश, इसका जो बाइनरी ऑपरेशन होगा ये वो होगा। ठीक है, ये ही आपने यहाँ पर ध्यान रखना है। साथ ही में मैं आपको यहाँ पर कुछ और भी बता देता हूँ कि जैसे यहाँ पर ये जी है तो इसका आइडेंटिटी एलिमेंट को हम जनरली ई से डिनोट करते हैं, और जो जी डैश है इसके आइडेंटिटी एलिमेंट को भी हम ई डैश से डिनोट करते हैं। ठीक है, इसका ई और इसका ई डैश से। ठीक है, ये आगे मैं आपको बताऊंगा तो आपको वहाँ पर पता चल जाएगा। होमोमॉर्फिज्म के बारे में आपको पता चल गया। अब आइसोमॉर्फिज्म क्या होता है, तो ऐसा होमोमॉर्फिज्म जो कि वन वन और ऑन टू दोनों होगा उसको हम आइसोमॉर्फिज्म बोलेंगे, और सिंपली आप वन वन भी बोल सकते हो। A homomorphism which is one one and onto that is called isomorphism. अब ये वन वन और ऑन टू क्या होता है ये सब कुछ मैं आपको बता चुका हूँ लास्ट lectures में, और मैंने आपको बोला था कि हम ये होमोमॉर्फिज्म में आगे चैप्टर में हम इसको यूज़ करेंगे, और इसीलिए मैंने आपको ये Telegram channel पर भी भेज दिया था कि हम वन वन कैसे चेक करते हैं, ऑन टू कैसे चेक करते हैं, और हम वेल डिफाइंड कैसे चेक करते हैं, वो सब कुछ मैंने आपको बता दिया था, और lectures में मैंने आपको अच्छी तरह से वो समझाया हुआ था। तो ये वन वन और ऑन टू मैं आपको बता दूंगा अभी, वन वन का तो मैं यूज़ ही कर लूँगा इस क्वेश्चन में आगे। और कर्नल ऑफ होमोमॉर्फिज्म ये भी इंपॉर्टेंट है, ये क्या होता है, let G and G dash be two groups and function from G to G dash be a homomorphism. ठीक है, ये G to G dash is be a homomorphism. अब मैं यहाँ पर होमोमॉर्फिज्म बोल रहा हूँ तो इसका मतलब सिंपल सा है कि जो एफ ऑफ ए बी है that is equal to F of A F of B for all A B belonging to G. ठीक है, तो अब मैं यहाँ पर क्या बोल रहा हूँ कि मेरे पास जी टू जी डैश जो है वो होमोमॉर्फिज्म है, और हम इसको ऐसा नहीं पढ़ेंगे, हम इसको बोलते हैं F is a homomorphism from G into G dash. ठीक है, हम इसको जी इंटू जी डैश पढ़ेंगे। तो ये जो है ये homomorphism from G into G dash. Then the kernel of F is defined as, जो कर्नल ऑफ एफ होगा उसको हम डिफाइन करेंगे, इसमें वो एलिमेंट्स आएंगे जी के, जी को मैं डोमेन से बोल रहा हूँ और जो जी डैश है इसको मैं कोडोमेन से बोलूँगा।
डोमेन के इसमें वो एलिमेंट आएंगे जिनकी इमेज जो है कोडोमेन में आइडेंटिटी एलिमेंट के इक्वल है, ठीक है। X belonging to G such that f of x is equal to E dash, मतलब x जो है वो मैंने g से कोई एलिमेंट लिया और उसकी जब मैं इमेज करूंगा तो वो g डैश में आइडेंटिटी एलिमेंट के इक्वल बन जाएगी, ठीक है। F of x is equal to E dash, यहाँ पर जो e डैश है ये आइडेंटिटी एलिमेंट है g डैश का, मैंने अभी आपको बताया। तो ये जो f ऑफ x होगा वो e डैश के इक्वल हो जाएगा, मतलब g के एलिमेंट की इमेजेस जो है अगर वो आइडेंटिटी एलिमेंट कोडोमेन के आइडेंटिटी एलिमेंट के इक्वल आ जाती है तो इसका मतलब वो कर्नल ऑफ एफ में चले जाएंगे, ठीक है, कर्नल ऑफ एफ में चले जाएंगे, where E dash is the identity element of G dash, ठीक है। तो कर्नल ऑफ एफ के बारे में आप समझ गए कि डोमेन के वो एलिमेंट जिनकी इमेज कोडोमेन में आइडेंटिटी एलिमेंट के इक्वल आ रही है, ठीक है, वो बन वो सभी चले जाएंगे कर्नल ऑफ एफ में। अब यहाँ पर मैंने कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स लिखे हुए हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है होमोमॉर्फिज्म से रिलेटेड क्वेश्चन या थ्योरम्स को करते time. If F is a homomorphism from G into G dash then the following results holds. अगर होमोमॉर्फिज्म होगा तो ये वाले रिजल्ट्स जो ये होल्ड करेंगे। F of E is equal to E dash, मतलब कि जो इमेज होगी जी के आइडेंटिटी एलिमेंट की वो इक्वल टू होगी जी डैश के आइडेंटिटी एलिमेंट के इक्वल, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि ये जो ई है ये कर्नल ऑफ एफ में भी चला जाएगा, यही बोला था ना मैंने कर्नल ऑफ एफ की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग। तो यानी कि जो ई है ये चला जाएगा कर्नल ऑफ एफ में, तो इसका मतलब क्या होगा कि जो कर्नल ऑफ एफ है ये नॉन एम्प्टी होगा, यानी कि एफ ऑफ ई जो है वो तो ई डैश के इक्वल होता ही है अगर होमोमॉर्फिज्म होगा तो। और सेकंड है F of A inverse is equal to F of A whole inverse, ठीक है। जो ए इनवर्स जो एलिमेंट का इनवर्स होगा तो वो पूरे एफ ऑफ ए इसका पूरे का होल इनवर्स हो जाएगा for all A belonging to G. और सिर्फ ये ए इनवर्स पर ही नहीं, यहाँ पर अगर आप माइनस वन की जगह अगर आप कोई भी इंटीजर लोगे तो उसके लिए भी ये होल्ड करता है, that is F of A raise power n is equal to F of A whole raise power n for all n belonging to integer. तो ये तीन रिजल्ट जो हैं ये इंपॉर्टेंट है। अब हम होमोमॉर्फिज्म से रिलेटेड क्वेश्चन को करते हैं। तो अगर अब आप इस चीज़ को जो मैंने अभी आपको बताया इनको अगर आप समझ चुके होंगे तो आप होमोमॉर्फिज्म से रिलेटेड और भी क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। सिर्फ यही नहीं जो मैं अभी आपको बताऊंगा, इससे रिलेटेड आप कोई और भी क्वेश्चंस जो होंगे आप उनको भी सॉल्व कर सकते हो। तो अभी हम क्वेश्चन को करते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास क्वेश्चन था, the necessary and sufficient condition for a homomorphism of a group G into a group G dash with kernel K to be isomorphism is that K is equal to E, मतलब जो कर्नल ऑफ के होगा उसमें सिर्फ आइडेंटिटी एलिमेंट आएगा वो भी जी का, ठीक है। ये नेसेसरी एंड सुफिशिएंट कंडीशन है, मतलब मैंने अभी ऐसा इसको प्रूफ करना है। तो यहाँ पर देखो मैंने करना क्या है, तो अब यहाँ पर मैंने प्रूफ क्या करना है कि जो हमारे पास जो ये हमारे पास जो होमोमॉर्फिज्म है ये आइसोमॉर्फिज्म तभी होगा जब जो कर्नल ऑफ के है वो इक्वल टू होगा आइडेंटिटी एलिमेंट के, ठीक है। जो कर्नल ऑफ के में सिर्फ आइडेंटिटी एलिमेंट आएगा जी का, तो जो आ, हमारे पास जो होमोमॉर्फिज्म होगा वो आइसोमॉर्फिज्म भी बन जाएगा। मतलब मैंने इसको ऐसा प्रूफ करना है। तो मैं इसको अभी नेसेसरी एंड सफिशिएंट पार्ट्स में करूंगा या तो मैं इसको फर्स्टली और कन्वर्सली भी कर सकता हूँ। तो अगर मैं इसको फर्स्टली करूँगा तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सबसे पहले मैं मान लूँगा कि ये जो है मतलब जो ये होमोमॉर्फिज्म है ये आइसोमॉर्फिज्म ही है, और मैंने प्रूफ करना है कि जो कर्नल ऑफ के है इसमें सिर्फ आइडेंटिटी एलिमेंट आ रहा है, वो भी जी का, ठीक है, जी का इसमें आइडेंटिटी एलिमेंट आएगा। और वैसे भी यहाँ पर जो कर्नल ऑफ के है इसमें जी के ही तो एलिमेंट्स जाते हैं, यही मैंने आपको बताया ना अभी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग। तो के में मतलब आइडेंटिटी एलिमेंट जा रहा है जी का, मैंने अभी इसको ऐसा बताना है। तो सबसे पहले अभी मैं एज्यूम करूँगा कि जो मेरे पास होमोमॉर्फिज्म दिया हुआ था वो आइसोमॉर्फिज्म है। Let F be a homomorphism of a group G into a group G dash, let E and E dash be the identities of G and G dash respectively. मतलब ई जो है वो जी की है और जो ई डैश है वो जी डैश की आइडेंटिटी एलिमेंट है। Let K be the kernel of F. Suppose F is an isomorphism of G into G dash, then F is one one. ठीक है, यही मैं जो अभी आपको बोल रहा था कि हम पहले एज्यूम कर लेंगे कि ये आइसोमॉर्फिज्म है, और आइसोमॉर्फिज्म का मतलब क्या होता है कि वो वन वन होगा, यही मैंने आपको आइसोमॉर्फिज्म की डेफिनेशन में बताया। तो अब ये वन वन होगा, तो अभी वन वन का मतलब क्या होता है कि अगर इमेजेस इक्वल हैं तो वो एलिमेंट्स भी इक्वल होंगे। अब मैं इसका यूज़ करूंगा आगे आइसोमॉर्फिज्म का। तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, let A belonging to kernel of F, then अब देखो मैंने यहाँ पर प्रूफ क्या करना है कि जो कर्नल ऑफ एफ है उसमें सिर्फ आइडेंटिटी एलिमेंट ही आ रहा है। अब मैंने यहाँ पर ए लिया हुआ है, मतलब कोई ए एलिमेंट लिया हुआ है कर्नल ऑफ एफ से। अब अगर ये ए ही ई के इक्वल आ जाता है, अगर ये ए ही ई के इक्वल आ जाता है तो इसका मतलब मैंने जो प्रूफ करना था वो मैंने प्रूफ कर दिया कि अगर मैं कोई भी आर्बिट्रेरी एलिमेंट चूज कर रहा हूँ तो वो आइडेंटिटी एलिमेंट के ही इक्वल आ रहा है। इसका मतलब कि वहाँ पर सिर्फ आइडेंटिटी एलिमेंट ही एग्जिस्ट कर रहा है। तो अभी मैं ए को चूज कर रहा हूँ कर्नल ऑफ एफ से, then F of A is equal to E dash, ठीक है, ये तो होगा ही डेफिनेशन के अकॉर्डिंग। अगर कर्नल ऑफ एफ में वही एलिमेंट जाते हैं जिनकी इमेज जो है वो ई डैश के इक्वल होती है, तो F of A is equal to E dash होगा by the definition of kernel of F, which implies F of A is equal to F of E. क्योंकि मैंने अभी आपको बोला कि जो कर्नल ऑफ एफ है वो नॉन एम्प्टी होता है, मतलब उसमें ई तो एग्जिस्ट कर ही जाता है, तो जो एफ ऑफ ई है वो ई डैश के इक्वल होता है, तो इसलिए मैंने ई डैश की जगह एफ ऑफ ई लिख दिया है। अब देखो यहाँ पर दो इमेजेस जो हैं, मतलब एलिमेंट्स की अगर इमेजेस इक्वल हैं तो जो वन वन होता है वन वन के अकॉर्डिंग क्या हो जाता है कि वो एलिमेंट्स भी इक्वल हो जाएंगे, which implies A is equal to E because F is one one. ठीक है, वन वन के अकॉर्डिंग यही होता है ना। थस जो मेरे पास ए था वो ई के ही इक्वल आ गया है। A belongs to kernel of F which implies A is equal to E, which implies E जो है यही कर्नल ऑफ एफ में एलिमेंट है। E is the only element of G which belongs to kernel of F, thus kernel of F is equal to ये ई जो आइडेंटिटी एलिमेंट था इसके इक्वल आ गया। अब मैं इसको कन्वर्सली करूंगा तो इसमें मैं क्या अज्यूम करूंगा कि जो कर्नल ऑफ एफ है उसमें सिर्फ आइडेंटिटी एलिमेंट ही आ रहा है, और मैं प्रूफ करूंगा कि वो आइसोमॉर्फिज्म है, और आइसोमॉर्फिज्म के लिए मैंने क्या प्रूफ करना है कि वो वन वन होगा। तो अभी मैं देखो इसको कन्वर्सली कैसे करता हूँ proof. Suppose that K is equal to E, ठीक है, यही अभी मैंने एज्यूम करना है और मैंने प्रूफ करना है कि वो वन वन है। Then to prove that F is an isomorphism of G into G dash, we shall prove that F is one one. तो अभी मैंने वन वन प्रूफ करना है, तो वन वन के लिए मैंने अभी आपको बोला कि अगर इमेजेस इक्वल होंगी तो एलिमेंट्स भी इक्वल होंगे। तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, if A B belonging to G then F of A is equal to F of B, मतलब मैंने दो एलिमेंट्स की इमेजेस जो है वो मैंने इक्वल ली, और अब मैं देखूंगा कि जो ए है वो भी बी के इक्वल आ रहा है या नहीं आ रहा है। F of A is equal to F of B which implies F of A F of B whole inverse, मतलब मैंने यहाँ पर राइट साइड से F of B whole inverse को यहाँ पर ऑपरेट कर दिया, तो यहाँ पर आ जाएगा F of B whole inverse और यहाँ पर भी आ जाएगा F of B whole inverse. अब ये जो है ये आइडेंटिटी एलिमेंट के इक्वल होता है, वो भी जी डैश के, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा ई डैश और यहाँ पर आ जाएगा F of A F of B inverse. तो अब ये जो है यहाँ पर मैंने इसको F of A B inverse लिखा हुआ है। अब ये जो था, ये जो होमोमॉर्फिज्म था उसी का मैंने यहाँ पर यूज़ कर लिया। उसके अकॉर्डिंग मैंने आपको यही बोला था ना कि अगर एफ ऑफ ए बी होगा that is equal to F of A F of B. तो अब यहाँ पर F of A F of B inverse था, तो मैं इसको लिख सकता हूँ F of A B inverse which is equal to identity element. अब यहाँ पर मेरे पास कोई एलिमेंट है जिसकी इमेज जो है ई डैश के इक्वल आ रही है, तो इसका मतलब ये जो एलिमेंट है ये कर्नल ऑफ एफ में भी चला जाएगा, ठीक है, ये वाला एलिमेंट कर्नल ऑफ एफ में भी चला जाएगा। अब आपको ये जो होमोमॉर्फिज्म है अब ये आपको धीरे धीरे समझ आ रहा होगा, कर्नल ऑफ एफ क्या होता है ये भी अभी आपको समझ में आ रहा होगा। तो ये जो ए बी इनवर्स है ये बिलोंग कर जाएगा कर्नल ऑफ एफ में by definition of kernel of F. तो अब ये जो ए बी इनवर्स है ये बिलोंग कर गया कर्नल ऑफ एफ में, और यहाँ पर मैंने स्टार्टिंग से क्या एज्यूम किया होता कि कर्नल ऑफ एफ में सिर्फ एक ही एलिमेंट है जो कि आइडेंटिटी एलिमेंट के इक्वल है। तो यानी कि ये जो ए बी इनवर्स है ये आइडेंटिटी एलिमेंट के इक्वल आ जाएगा, A B inverse is equal to identity element. अब यहाँ पे देखो मैं अब यहाँ पर बी को दोनों साइड राइट साइड से ऑपरेट कर रहा हूँ, तो यहाँ पर आ जाएगा A B inverse B which is equal to E B, और ये ई बी बी ही बन जाएगा और B inverse B A E बन जाएगा। तो यानी कि मेरे पास आ जाएगा A is equal to B, A is equal to B मेरे पास आ गया। मैंने इमेजेस ली थी इक्वल और एलिमेंट्स भी जो हैं वो भी इक्वल आ गए, तो इसका मतलब ये वन वन हो गया ना। तो मैंने ये वन वन ही तो प्रूफ करना था आइसोमॉर्फिज्म के लिए। Therefore F is one one, hence F is an isomorphism of G into G dash. आप चाहो तो यहाँ पर इसको ऑन टू भी प्रूफ कर सकते हो। तो इसी के साथ Unit 3 यहाँ पर फिनिश होती है। अब नेक्स्ट हम करेंगे Unit 4, बट Unit 4 में रिंग्स और इंटेग्रल डोमेन या फील्ड एक्सेट्रा बहुत कुछ आने वाला है, तो वो सब कुछ अभी तक मैंने आप लोगों को नहीं करवाया हुआ है। तो पहले मैं आपको वो अच्छी तरह से समझाऊंगा, फिर उसके बाद मैं Unit 4 जो है उस पार्ट को मैं अपलोड करूँगा। तो यानी कि पार्ट 3 भी इस Question paper का अभी आने वाला है नेक्स्ट। तो फिलहाल के लिए जो Unit 3 तक करवाया है, आई होप आपको ये वाला अच्छी तरह से समझ में आ चुका होगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और नेक्स्ट जो पार्ट आएगा कभी भी अगर अपलोड होता है तो आप उसको भी ज़रूर वॉच करना। और जो मैंने डिस्क्रिप्शन में जो Unit 2 के क्वेश्चंस का जो लिंक दिया हुआ है आप उनको भी ज़रूर देख लेना। So thanks for watching this video. जल्द ही मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में।